No risk no DUBAI. चलिए ट्रेडर्स, ये तो आप लोग जानते हो कि अगर रिस्क है तो फिर सब कुछ है, अगर रिस्क नहीं है तो फिर कुछ नहीं है। लाइफ में रिस्क लेना बहुत ही ज़रूरी है, लेकिन ट्रेडर तो सभी रिस्क में होते हैं। जितने भी लोग ट्रेडर Trading करते हैं वो तो एक रिस्क ही होता है, क्योंकि Trading इतना ईजी नहीं है। लेकिन अगर Trading जो करते हैं लोग, जो ट्रेडर्स हैं, उनमें अगर मिसिंग कोई चीज़ है तो वो है Risk Management. अगर आप Risk Management कंट्रोल करोगे तो आप DUBAI कंफर्म जाओगे, आप किसी भी कोने में जा सकते हो, दुनिया के किसी भी कोने में आप घूम सकते हो। अगर आप Risk Management Trading के अंदर करोगे तो ये गारंटी है कि आपको प्रॉफिट होने से, प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनाने से कोई नहीं रोक सकता। यही एक चीज़ है जो हर ट्रेडर के अंदर ऑलमोस्ट 99 ट्रेडर्स के अंदर मिसिंग होती है, इसलिए वो DUBAI तो क्या, वो इवन अपने घर में भी लॉस में ही होते हैं। तो चलिए आज मैं आपको सिखाता हूँ Risk Management एक्चुअली क्या है एंड कैसे आप रिस्क तो लेते हो लेकिन उस रिस्क को मैनेज नहीं करते हो, इसीलिए आप DUBAI क्या कहीं भी नहीं जा पाते। चलिए देखो, Risk Management Trading के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट ज़रूरी है। रिस्क मीन सिंपल है कि आप कितना रिस्क ले रहे हो एंड उस रिस्क को मैनेज करना। Trading है ही रिस्क, क्योंकि Trading इतना आसान नहीं कि आपकी सैलरी की तरह कोई कोई जॉब वाला जो अपनी जॉब कर रहा है वो रिस्क नहीं है। उसकी जॉब फिक्स है मंथ में चालीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख, उसको सेम काम करना है, ऑफिस जाना है, वो काम करना है, काम खत्म है, कोई लॉस है प्रॉफिट का दिक्कत नहीं है। Trading के अंदर आप वही एक लाख दिन को आप प्रॉफिट भी कर सकते हो, आप दस लाख भी प्रॉफिट कर सकते हो, उसकी एक साल की इनकम आप एक दिन के अंदर भी निकाल सकते हो। स्पेशली फॉरेक्स की बात कर रहा हूँ यहाँ पे, एक कम कैपिटल के अंदर भी आप अपने अकाउंट को, अगर आपका सिर्फ पाँच सौ डॉलर का अकाउंट है, आप उसको वन मंथ के अंदर दस हज़ार डॉलर के ऊपर भी कन्वर्ट कर सकते हो, बीस के ऊपर भी कन्वर्ट कर सकते हो। आप कितना रिस्क लेते हो। एंड सेम आप अपने पचास हज़ार डॉलर को भी एक दिन के अंदर लॉस भी कर सकते हो, आप दो दिन के अंदर भी लॉस कर सकते हो, आप एक घंटे के अंदर भी लॉस कर सकते हो, अगर आप ये लास्ट सेकंड वाला पार्ट जो है मैनेजमेंट, Risk Management नहीं करते हो। तो देखिए, Risk Management का सिंपल सा मीन्स कि जब भी आप ट्रेड लेते हो, आप जो नए नए ट्रेडर उनको लगता है कि एसएल लगाना, टारगेट लगाना या लॉट साइज लेना, यही है Risk Management, या इतना ही होता है, टारगेट देना, एसएल लगाना नहीं। Risk Management एक बहुत बड़ा चीज़ है, इसमें बहुत सी चीज़ें इन्वॉल्व होती है। अगर आप प्रॉपरली वो सब चीज़ें करते हो, मैं आपको तीन चार चीज़ें गिनाता हूँ प्रॉपरली क्या होता है Risk Management. सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है Risk Management की, अगर आपको लगता है कि एसएल लगाना नहीं या टारगेट लगाना नहीं, वो है आपकी एंट्री। आप एंट्री कहाँ पर लेते हो, आपकी प्रॉपर एंट्री होनी चाहिए मार्केट के अंदर। उसके बाद है आप फिर क्या लॉट साइज ले रहे हो। पहला पॉइंट है वो है एंट्री पॉइंट। आप मान लो मार्केट कहीं पर आप ऐसे ही रैंडमली बाय सेल कर रहे हो, तो वो फिर कहाँ से हुआ Risk Management.
पहले आपका एनालिसिस आना चाहिए कि मेरा परफेक्ट बाइंग जोन कहाँ पे है, मेरा परफेक्ट सेलिंग जोन कहाँ पे है। आपको उन्हीं जोन्स के अंदर Trading करनी है, आपको बीच में ट्रेड नहीं लेना है। अगर मार्केट मान लो यहाँ पर है, मेरे को लग रहा है कि छब्बीस सौ पचास जो है ये बाइंग जोन है, या यहाँ पे छब्बीस सौ बीस बाइंग जोन है, तो जब मार्केट इस जोन में आएगी तब मैं यहाँ पे टू एक्स भी रिस्क ले सकता हूँ। एंड मेरे को लग रहा है कि मार्केट जो है छब्बीस सौ अस्सी नब्बे पे प्रॉपर सेलिंग है, यहाँ पे ऑल टाइम हाई पे है, तो यहाँ से सेलिंग देगा, तो मैं वहाँ पे अपना रिस्क थ्री टाइम कर सकता हूँ। लेकिन बीच में मैं अपना risk three time four time multiple trade लेके यहाँ पर आप फंस जाते हो एंड लॉस कर लेते हो। तो पहली मिस्टेक ये मत करना आज के बाद, कभी भी अगर आप श्योर नहीं हो या ट्रेड जहाँ पे नहीं बन रहा है तो ट्रेड मत लो, एंट्री मत करो। सेकंड चीज़ है आपका लॉट साइज, आपका क्या अकाउंट है उसके ऊपर क्या लॉट बनता है, आप कितना रिस्क ले रहे हो, दैट मीन्स आप टारगेट कितना दे रहे हो एंड अपना स्टॉप लॉस कितना रख रहे हो। मान लो आपका वन थाउजेंड का अकाउंट है, आप उस पर टेन परसेंट का रिस्क ले रहे हो, दैट मीन्स क्या आप अगर आप जीरो पॉइंट टेन का लॉट ले रहे हो, आप हंड्रेड पिप्स का एस एल दे रहे हो, पर मैं देखता हूँ कि पचास पे आपका टारगेट है, बहुत से लोग ऐसा करते हैं, दैट मीन्स कि आपका जो आपका लॉस है उससे जो आपका प्रॉफिट है उससे डबल आपने एस एल रखा है। तो इससे अच्छा बात आप उसका रिवर्स ट्रेड लगा लो कि आपका एस एल तो कम रहेगा, प्रॉफिट ज़्यादा रहेगा। जबकि होना ये चाहिए कि जो आपका एस एल है वो अगर आपका टारगेट दो सौ है, आपका एस एल हंड्रेड होना चाहिए, उससे भी कम होना चाहिए। इवन वन इंटू टू का ऑलवेज होना ही चाहिए, one into three, one into four की तरफ जाया करो, ट्रेड को लंबा होल्ड करो अगर एंट्री परफेक्ट है तो। अब अगर आपकी एंट्री सही नहीं है तो फिर वन इंटू टू ना होगा, ना तो वन इंटू फोर होगा, ठीक है। तो सेकंड चीज़ है आपका लॉट साइज कहाँ पे कितना लेते हो, आपका प्रॉफिट ऑलवेज ज़्यादा होना चाहिए लॉस से, लेकिन वो तब अगर आपका ट्रेड श्योर है, ठीक है। थर्ड चीज़ है टारगेट आपको ऑलवेज देना है। मार्केट के अंदर बहुत सी न्यूज़ होती है, जब न्यूज़ के अंदर मार्केट मूव देती है, अगर आपका टारगेट दिया हुआ होगा तो मार्केट आपके टारगेट को हिट करके कभी भी हिट कर सकते हैं, देन वापस रिवर्स हो सकते हैं। चलिए मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे दिखाता हूँ कि अगर आप सिर्फ वन इंटू टू का ही रेशो लेके चल सकते हो तो तब भी आप कितने ट्रेड अगर आप लेते हो तो आप कितना प्रॉफिट में रहोगे, कितना लॉस में रहोगे। मान लो आप वन इंटू टू का ही लेके चलो, लेकिन आपका जितना जितना एक्सपीरियंस बढ़ेगा ये वन इंटू थ्री होना चाहिए, one into four, one into five तक जाना चाहिए। दैट मीन्स कि अगर आपका एस एल हंड्रेड डॉलर का है तो आपका टारगेट जो है वो वन इंटू थ्री में तीन सौ का होना चाहिए, थ्री टाइम्स ज़्यादा आपका टारगेट होना चाहिए। फिर one into four, one into five, इससे ज़्यादा नहीं होता। नॉर्मली वन इंटू टू आपको स्टार्टिंग से करना चाहिए। अगर आप एक ट्रेड ले रहे हो उसमें दस डॉलर अगर आपका रिस्क है तो ट्वेंटी डॉलर प्रॉफिट के लिए होना चाहिए। अब मान लो आप अगर दस ट्रेड ले रहे हो, दस में आपके पाँच एस एल जा रहे हैं, पाँच टारगेट जा रहे हैं, तो आप तब भी प्रॉफिट में होंगे। क्यों? क्योंकि आपका वन इंटू टू का था, बट आपको प्रॉपर उस टारगेट तक होल्ड करना है, ऑलवेज एस एल तक भी होल्ड करना है, ट्रेड कभी सेंटर में नहीं काटना है प्रॉफिट के लिए ना तो एस एल के लिए। आप कभी भी अगर आपको लगता है कि लॉस हो रहा है, मान लो एग्जांपल देता हूँ मैं अभी आपका, आपने यहाँ पे टू सिक्स सिक्स थ्री पे आपने मान लो बाइंग की एंट्री कर ली है। अब मार्केट बाइंग में आपने यहाँ पे नीचे रख दिया, कहीं सिक्सटी पे आपने एसएल रख दिया, आपको लग रहा है नहीं यार बाइंग मार्केट तो सेलिंग में आएगी वापस रिवर्स, तो मार्केट अभी सिक्सटी टू पे है, तो आप सिक्सटी टू पे एकदम से कट नहीं करोगे। मार्केट है sixty two point five hundred कुछ, तो आप दस बीस पिप का नीचे या दस बीस पिप का एक वहाँ पे ऐसा रख दोगे, क्या पता वो मार्केट वहाँ से रिवर्स हो जाए। भाई आपको थोड़ी पता कंफर्म है कि अब मेरे जहाँ पे आपने काटा वहीं से नीचे ही आएगी, तो उस पॉइंट से भी मार्केट रिवर्स कर सकते हैं किसी भी पॉइंट से। अगर यहाँ पर है थोड़ा सा गैप डाल दो, फिर ऐसे रख दो, क्या ही होगा तीन चार डॉलर से, ठीक है। ऑलवेज कभी ट्रेड को कट मत करो, पाँच भले ही फिर बाद में उसको वो हिट करे, लेकिन दस में से दो तीन बार ऐसा भी होगा कि वो हिट नहीं होगा, मार्केट रिवर्स जाएगी। जो आप एक्सपेक्ट कर रहे थे मैं काट के निकल जाऊंगा, तो जहां आपका इतना लॉस हो रहा था उससे थोड़ा और होगा, लेकिन एक प्रोबेबिलिटी रहेगी कि मे बी वो एसएल हिट ना हो, मार्केट चले जाए आपके प्रॉफिट की तरह ही। तो ये मिस्टेक मत करना। चलिए, अगर आप <clears throat> अगर आप दस ट्रेड ले रहे हो, दस में से पाँच लॉस हो रहे हैं, पाँच प्रॉफिट हो रहे हैं, तब भी आपका यहाँ पे प्रॉफिट में आ रहा है फाइव परसेंट, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपके उसमें दस में से क्या आपका हो रहा है, वन इंटू टू का लेके मैं चल रहा हूँ। अब मैं एक और कंडीशन दे रहा हूँ कि आपका एक्सपीरियंस बढ़ते जाएगा। आप अगर पचास ट्रेड ले रहे हो, पचास में आपके बीस लॉस हो रहे हैं, तीस आपके यहाँ पे प्रॉफिट में जा रहे हैं, आपका फोर्टी परसेंट का प्रॉफिट रहेगा जितने आपने ट्रेड लिए होंगे, ठीक है। उसके बाद मैं मानकर चल रहा हूँ कि आपने हंड्रेड यहाँ पे लिए ट्रेड, हंड्रेड में मान लो आपका पचास लॉस हो गया, पचास एस एल हो गया, लेकिन आप बिना कैलकुलेशन के आप अगर ट्रेड लोगे तो फिर अगर आप हंड्रेड में नाइन्टी भी मान लो प्रॉफिट कर रहे हो, दस लॉस कर रहे हो, हो सकता है आप लॉस में हो, क्या पता आपने बहुत बड़े बड़े लॉसेस खाए हो और अपना प्रॉफिट बहुत छोटे बुक किए हो, तो आप अगर हंड्रेड में नाइन्टी भी प्रॉफिट बुक करोगे तब भी आप लॉस में हो सकते हो। तो ये इंपॉर्टेंट ये है कि आप कैलकुलेशन कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो। आप वो Risk Management यही होता है कि आपको वो रूल्स फॉलो करना है। अगर वन इंटू टू का टारगेट है तो टारगेट तक वेट करना है, एसएल तक भी वेट करना है। अगर हम माने हंड्रेड में आपका पचास प्रॉफिट में जा रहे हैं, पचास लॉस में जा रहे हैं, तब भी आप, आपका कैपिटल डबल हो जाएगा। अगर आपका कैपिटल वन थाउजेंड का है एंड आप सेम लॉट साइज जो भी है आपका लॉट साइज आप उस पर यूज़ कर रहे हो, वन इंटू टू का Trading कर रहे हो, तो आपका अकाउंट जो है डबल हो जाएगा। अगर आप पंद्रह दिन के अंदर हंड्रेड ट्रेड लेते हो इसी लॉट साइज के साथ, उसमें आपके पचास fifty S L fifty target जाएंगे तो आपका अकाउंट डबल होगा। अगर आप दो सौ ट्रेड ले रहे हो, दो सौ में से अगर आप मान लो एक सौ बीस भी आपका यहाँ पे जा रहा है एंड अस्सी आपका प्रॉफिट हो रहा है, तो बताओ कितना प्रॉफिट होगा, ये मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, ठीक है। एंड ये चीज़ें आपको फॉलो करनी है। मैं स्टार्टिंग में आपको यही बोलूँगा वन इंटू टू, अगर आप वन इंटू टू एक ही मंथ फॉलो करोगे तो आप इसको वन इंटू फिर थोड़ा और बढ़ा दोगे आगे, फिर वन इंटू थ्री तक ले जाओगे, वन इंटू फोर ट्राई करोगे तीन चार मंथ के बाद। बट आपको एक मंथ, आप मैं आपको देता हूँ वन मंथ, अगर आपका लॉस होगा तो आप मेरे से कांटेक्ट करो, नीचे व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक दी गई है, मैं आपको फ्री में सिग्नल प्रोवाइड कर रहा हूँ। मेरे ही सिग्नल से आप वन इंटू टू की Trading करो, वहाँ पर मैं one into three, one into four के आपको टारगेट देता हूँ, उनको छोड़ो आप, आप सिर्फ वन इंटू टू का मेरे ग्रुप में जुड़ के, जो मैं आपको डेली फ्री में ग्रुप जिसमें मैं आपको सिग्नल दे रहा हूँ, उसमें वन इंटू टू का मैं आपको दूंगा। वन इंटू टू क्या हमारा वन, वन इंटू फोर होता है, लेकिन आप वन इंटू टू तक ही अपना रखा करो एस एल टारगेट, बड़ा मत रखा करो उसे टारगेट, ठीक है। आप वन इंटू टू पर ही निकल जाया करो। एंड देन आप वन मंथ के बाद अगर आप लॉस में होंगे तो आप, मैं आपको गारंटी देता हूँ कि भाई मैं आपका लॉस रिकवर करूँगा। बट मैं आपको श्योर कहता हूँ कि जो मैं सिग्नल दे रहा हूँ नीचे फ्री में अपने ग्रुप के अंदर, फ्री में कैसे सिग्नल ज्वाइन करने, वीडियो मैंने बना के रखी है, नीचे ग्रुप में ज्वाइन होकर मेरे से कांटेक्ट करो, मैं आपको पूरी डिटेल दूंगा। बाकी वीडियो यूट्यूब चैनल पर पड़ी हुई है, जाके वॉच करो, देन प्रोसेस कंप्लीट करके आपको भी हमारे सिग्नल फ्री मिलेंगे। आप इवन अपने वन मंथ के अंदर अपने अकाउंट को थ्री फोर टाइम इंक्रीज़ कर सकते हो, डबल कर सकते हो, डबल क्या थ्री फोर टाइम इंक्रीज़ कर सकते हो। अगर आपका हज़ार का है आप उसको चार हज़ार भी ले सकते हो हमारे सिग्नल के ऊपर जो बिल्कुल फ्री में है। बट मैं अगर वन इंटू टू का ही मान के चलो तब भी अगर आपका अकाउंट हज़ार का है तो तीन हज़ार यहाँ पे हो जाएगा बहुत ईजिली, क्योंकि जो हमारे ट्रेड है उनमें से हम ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट हमारी एक्यूरेसी है। तो मैं ये तो वन इंटू टू अगर मैं मान के चलूँ कि आप दस ट्रेड ले रहे हो, दस में पाँच लॉस, दस में पाँच एस एल, ये तो हो गया फिफ्टी परसेंट का रेशो। बट मैं आपको बता रहा हूँ नाइन्टी परसेंट, एट्टी फाइव परसेंट हमारा कब कोई वीक में हमारे तीन चार एस एल जाते हैं, मतलब अदरवाइज अगर हम मंथ की एवरेज निकालेंगे तो नाइन्टी प्लस हमारे यहाँ पे एक्यूरेसी रहती है। मीन्स कि अगर हम हंड्रेड ट्रेड कर रहे हैं, हंड्रेड में से नब्बे ट्रेड तो हमारे प्रॉफिट जाएंगे ही जाएंगे, नब्बे नहीं तो एट्टी फाइव तो कहीं गए ही नहीं है, ठीक है। ये मैं आपको बता रहा हूँ, इतना अगर आप उसको फॉलो करोगे तो। लेकिन DUBAI जाना है तो फिर क्या करना है, Risk Management भी करना है। अगर Risk Management नहीं करोगे तो फिर आप हमेशा लॉस में रहोगे, ये चीज़ मानकर चलो। आप DUBAI तो दूर की बात है, आपका जो यहाँ पे लॉसेस है वो ऑलवेज बढ़ते जाएंगे एंड देन आप इससे बाहर नहीं आ पाओगे। मैक्सिमम लोग यही मिस्टेक करते हैं, Trading सब कुछ सीखते हैं, बड़े-बड़े कोर्सेज आप परचेज कर लेते हो, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप Risk Management ही नहीं सीख पाते कभी लाइफ में, इसलिए आप Trading से आगे नहीं बढ़ पाते। आप Trading में एक ही मंत्र है, आप कितने भी कोर्सेज ले लो, लेकिन ये वाली चीज़ अगर आपने सीख ली ना, डिसिप्लिन, इसके अंदर डिसिप्लिन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो आप आगे बढ़ोगे। फ्रेंड थैंक यू वीडियो को देखने के लिए, हम मिलते हैं नेक्स्ट तब तक के लिए सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, नोटिफिकेशन ऑन कर देना।